दमदार तिमाही नतीजे देख इस स्टॉक पर टूट पड़े निवेशक, तेरह परसेंट चढ़ा शेयर। तिमाही नतीजे जारी होने के बाद आज हिकल एलटीडी के शेयरों की कीमतों में तेजी देखने को मिली है। कंपनी के शेयर बीएसई में मंगलवार सुबह को दो सौ छियानवे दशमलव एक शून्य रुपये के लेवल पर ओपन हुआ था। देखते ही देखते कंपनी के शेयर तेरह प्रतिशत तक की तेजी के बाद तीन सौ उन्नीस दशमलव पाँच शून्य रुपये के लेवल पर पहुंच गया था। बता दें, दोपहर बारह बजे के करीब हिकल के शेयर का भाव तीन सौ बारह दशमलव नौ पाँच रुपये था। कंपनी के नेट प्रॉफिट में तिहत्तर प्रतिशत का इजाफा। स्मॉल कैप फार्मा कंपनी का नेट प्रॉफिट मार्च तिमाही के दौरान छत्तीस दशमलव शून्य सात करोड़ रुपए रहा है। पिछले साल इसी तिमाही में हिकल का शुद्ध लाभ बीस दशमलव सात छह करोड़ रुपए था। यानी सालाना आधार पर देखें तो कंपनी के प्रॉफिट में तिहत्तर दशमलव सात पाँच प्रतिशत का इजाफा देखने को मिला है। बता दें, जनवरी से मार्च दो हज़ार तेईस के दौरान हिकल का रेवेन्यू पाँच सौ पैंतालीस दशमलव दो नौ करोड़ रुपए का रहा है। शेयर बाजार में कंपनी की स्थिति। तिमाही नतीजों के ऐलान के साथ साथ कंपनी ने डिविडेंड की घोषणा की है। हिकल एलटीडी की बोर्ड मीटिंग में कंपनी हर एक शेयर पर शून्य दशमलव छह शून्य रुपये का डिविडेंड देने का फैसला किया है। यानी योग्य निवेशकों को एक स्टॉक पर तीस प्रतिशत का फायदा होगा। कंपनी के शेयरों में तेजी के बावजूद पोजीशन निवेशकों को पिछले एक साल के दौरान करीब बारह प्रतिशत का नुकसान हुआ है। हिकल एलटीडी के शेयरों का बावन वीक हाई चार सौ सत्ताईस दशमलव आठ शून्य रुपये और बावन वीक लो दो सौ बारह रुपये प्रति शेयर है। कंपनी का मार्केट कैप तीन हजार आठ सौ छियासठ दशमलव एक शून्य करोड़ रुपए का है।